यह वाट्सप गाईज लेके आचको आप लोगे solution serverless data processing with data flow advanced streaming analytics pipeline with cloud data flow का तो सीध है नीचे scroll करना इधर और यह इधर पर आपको tap कर देने टास्पोर पर आजओगे थोड़ा सा और नीचे आपको scroll करना है टास्पाइप पर यहाँ पर आपको आपका region देखने को मिल रहोगे इस इस command को access कर लेना और उसको अपने notepad में paste कर लेना कुछ इस तरीके से यहाँ पर एक्सपोर्ट रिजिन की जगहा पर आपने जो copy करना इसको पेस्ट करना इस चीज को अभी आपको copy नहीं करना है इसको select करके रख लो देन आपको आजाना है अपने again cloud पर एन इस URL को copy करना अपनी normal window में इसको आप open करेंगे ठीक इनको अगटों में नहीं करना है normal window में आपको इसको open करना है not secure को ignore करना आपको को issue देखने को नहीं मिलेगा ठीक है एक बर इसको open हो जाने तो completely यहाँ पर आपको terminal पर tap कर देना है और new terminal को start कर लेना है यह मैंने कर लिया है इन अगे mantra in back paste करना enter दवा देना ठीक है then again बैक और जिस pattern में मैं कर रहा हूं उसी pattern में रन करना वर देखने को मिलेगी ठीक है अगें आपको यहां से लेक करना है फूला ए नीचे तक जाते जाना जाते जाना जाते जाना जाते मैं copy कर रहा हूं ठीक है कर लेना है यहां तक आपको जो को कर लेना है त्टेक यह मणंगी हो चुकर हो नहें आपने इस वाली जब टैप पे इसको यह पर पेस्ट करेंगे एंड एंटर दबाएंगे ठीक है एंटर दबाने करेंगे अब इसको एक्जिक्यूट होने देना यह लेगी कम से कम 5-6 मिट का टाइम जैसे ही होती है मैं आपको आगे वीडियो में मिलता हूँ इस पूरी कमांड को मैं कॉपी करेंगे एंटर दबा देंगे ठीक है यह यह लाकाम में हमारे डन हो जाएगा and message id create हो गई है again मैं back आजाओंगा इधर इधर आके अब इस पूरी कमांड को मैं copy कर लूँगा यहां से यहां तक and again इधर echo में again hi and hello ठीक है इस चीज़ को मैं copy कर लूँगा again मैं back आउँगा paste करूँगा enter दबादूगा ठीक है तो यह दोनों को जो हो जाने तो complete जैसे यह complete होती है मैं आपको आगे वीडियो में मिलता हूँ यहां पर सारी कमांड जो है हमरी execute हो चुकी है again मैं आजा तो अपनी लैप पे सीधे हाऊंगा task 1 पे and नीचे scroll करना start करूँगा and check my progress पर आपकी जो टास्क है वो complete हो जाएंगे बिना के issue के नीचे scroll करेंगे थर्ड वाले टास्क पर नीचे scroll करते जाएंगे करते हैंगे चाहँ पर हमें task दिखेगा and यहां task port check my progress क्यों हमने अपने pipeline run कर लिए ठीक है तो आपकी issue नहीं दिखने को मिलेगा हमने test भी कर लिया है check my progress श्याला जो टास्क है भी आपका complete हो जाएगा so see you next video till the take care good bye